तो हम लोग बात करने वाले jiya shankar और abhishek malhan के बारे में। आपको पता होगा abhishek malhan ने रिसेंटली में ही एक्टर्स वर्सेस यूट्यूबर्स के बारे में बात करी थी, तो इसी पे रिप्लाई देते हुए jiya shankar ने भी एक ट्वीट किया था अपने ओन वर्ड्स में, जो कि बहुत से लोगों को पसंद आया, बहुत से लोगों को पसंद नहीं आया। बट अभी रिसेंटली में सिद्धार्थ कन्नन के साथ abhishek malhan का एक इंटरव्यू होता है, उसमें ये सेम क्वेश्चन पूछते हैं कि jiya shankar ने जो रिप्लाई दिया था अपने ओन वर्ड्स में, उसके बारे में आप क्या बोलना चाहेंगे। तो इसी क्वेश्चन का रिप्लाई देते हुए abhishek malhan ये बोलते हैं जो सब लोग समझ रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है, और बाकी जो मैंने टीवी एक्टर्स के बारे में बोला है वैसा कुछ भी नहीं है, बल्कि मैंने उनको अप्रिशिएट किया है कि वो खुद का एक काम तो कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता होगा टीवी एक्टर्स कोई भी है वो प्रोडक्शन पे जाके ही काम करेगा। मैंने बहुत से लोग को देखा है भाई सब बहुत मेहनत करते हैं टीवी एक्टर्स वगैरह, और बाकी अगर वो लोग अपना यूट्यूब चैनल ऑन कर रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है, वो खुद का तो काम कर रहे हैं, खुद का एक प्रोडक्शन ऑन भी कर सकते हैं वो लोग। फिर उन्होंने ये बोला कि मैंने jiya shankar से बात करी थी, jiya shankar ने ये बोला कि मैंने आपके लिए नहीं बल्कि रैंडम पर्सन लोग के लिए बोला है। तो अब बात करते हैं bigg boss 17 के बारे में। वेल फाइनली यहाँ पे bigg boss 17 के 17 फाइनल कंटेस्टेंट कंफर्म हो गए। आप लोग चाहो तो यहाँ पे लिस्ट देख सकते हो। अब फाइनली यहाँ पे कंफर्म हो गया है कि यूट्यूबर्स कितने आ रहे हैं, टीवी एक्टर्स कितने आ रहे हैं, फाइनली यहाँ पे कंफर्म हो गया है। तो हम लोग बात करने वाले abhishek malhan और manisha rani के बारे में। वेल bigg boss 17 के प्रीमियर में दो कंटेस्टेंट आते हैं जो कि आर्ग्यूमेंट करते हैं और उस आर्ग्यूमेंट को abhisha से रिलेट करते हैं। आप लोग चाहो तो सुन सकते हो, बाकी मैं आप लोग को क्लिप नहीं दिखा सकता।
नहीं चाहती आप आओ दोबारा मेरी लाइफ में, दैट इज all.
मैं भी नहीं चाहता कि मैं आपकी लाइफ में दोबारा से आऊँ। हाँ मैंने Sir जब ये नेल्स मार रही है मेरे मुंह पे तब मैं अपने आप को रोकूंगा नहीं।
Exactly, then well and good. उसका पूरा फोकस ही मुझे नेगेटिव दिखाने के
अभी मैं आपकी फैमिली की रिस्पेक्ट कर रहा हूँ। मैं भी जब।
लगाए।
अब यार पता नहीं abhisha को क्यों रिलेट किया जा रहा है और ये दो कंटेस्टेंट है कौन, बाकी हम लोग को bigg boss 17 के प्रीमियर में पता चल ही जाएगा।